केटी लाइव न्यूज़ को यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करना न भूलें। जनपद गाजियाबाद के कस्बा फरीदनगर के रहने वाले शाद वसीम काफ़ी समय से मुकेश व मोहम्मद रफ़ी की आवाज़ में गाने गा रहे हैं, जिनको सुनने वाले काफ़ी सराहते हैं। जब केटी लाइव न्यूज़ की शाद वसीम से बात हुई तो उन्होंने कहा कि मुझे बचपन से ही मोहम्मद रफ़ी साहब की आवाज़ काफ़ी अच्छी लगती है और काफ़ी प्रभावित करती है। मैं उनसे इतना प्रभावित हुआ कि मुझे उनके गाने सुन सुनकर गाने का शौक हो गया। शाद वसीम ने बताया कि वह काफ़ी प्रोग्रामों में मोहम्मद रफ़ी और मुकेश की आवाज़ में गाने गा चुके हैं। आइए सुनते हैं क्या कहते हैं शाद वसीम। केटी लाइव न्यूज़ के लिए साजिद हसन के साथ हसन खान की रिपोर्ट।
जैसे कि केटी लाइव न्यूज़ अपने दर्शकों को समय समय पर नई नई चीज़ें दिखाता रहता है, उसी कड़ी में आज हम आए हैं कस्बा फरीदनगर में, जो एक युवा हैं, गायक हैं और उभरते सितारे हैं। तो उसी कड़ी में आज हम बात कराते हैं आपकी। सर, आपका नाम?
शाद वसीम सर। मैं कस्बा फरीदनगर से हूँ सर।
जो ये आप गायकी करते हो मोहम्मद रफ़ी की आवाज़ में, ये आप कितने समय से कर रहे हो?
सर मैं कर तो बचपन से रहा हूँ पर आज तक कहीं मतलब मौका नहीं मिला था पर अब मैं मैं अपना मतलब बचपन से शौक़ है मुझे गाने का। रफ़ी जी को मैं बचपन से ही लाइक करता हूँ और उनके नगमे बचपन से ही गाता हूँ।
तो ये आपको गायकी की प्रेरणा कहाँ से मिली? आपके गुरु कौन है?
सर गुरु तो कोई नहीं है बस ऐसे ही मैं उनके बचपन में गाने सुनता था तब से ही मैं उनका मतलब बहुत बड़ा फ़ैन हूँ रफ़ी साहब का मैं सारे नगमे सुनता हूँ उनके।
जैसे कि ऐसा माना जाता है कि बिना गुरु के ज्ञान नहीं होता तो आपने कहीं से उनकी प्रेरणा गाने सुनकर कैसे करके उन्हें जो उन्हें गुरु बनाया, किस तो किस तरीके से आप जो गाते हो?
सर बस मैं खाली टाइम में घर में रियाज़ करता हूँ सुबह को भी करता हूँ शाम को भी करता हूँ और रात को करीब करीब दस बजे तक मैं अपना मतलब रियाज़ डेली करता हूँ मतलब।
तो जैसे कि आप गायकी कर रहे हो तो इसमें आपके परिवार वाले या आपके यार दोस्त आपको सराहते हैं या आपको कुछ उसमें टोंटिंग वगैरह इस तरह से करते हैं?
नहीं नहीं काफ़ी लोगों का मुझे सपोर्ट है और घर से भी मुझे सपोर्ट है ऐसी बात नहीं है। पर अभी मतलब कहीं ऐसी कामयाबी नहीं मिली पर हाँ मुझे उम्मीद है कि मैं एक ना एक दिन ऊपर वाला मुझे ज़रूर कामयाब करेगा।
तो जो अभी तक आपने गाने गाए हैं किसी प्रोग्राम में या कहीं कोई प्रोग्राम में आपने गाए हो कोई गाने, ऐसा प्रोग्राम कोई करा हो आपने अभी तक?
जी सर मैं एस एम प्रोडक्शन में दिल्ली रोहिणी में मैं एक प्रोग्राम में गया था तो मैंने वहाँ स्टेज पर गाना गाया था सर। वहाँ मेरे को मौका मिला है गाना गाने का उन लोगों ने काफ़ी प्यार दिया है बहुत और फिर उन्होंने मेरे को बुलाने के लिए इनवाइट किया कि अगले प्रोग्राम में हम आपको फिर बुलाएँगे।
जैसे कि आप मोहम्मद रफ़ी के फ़ैन हो और मोहम्मद रफ़ी साहब जो अच्छे गायक रहे हैं तो उनका ऐसा कौन सा गाना है जो तुम्हें सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है?
सर उनका उम्मीद पिक्चर का गाना है मुझे इश्क है तुझी से। वो मेरा बहुत फेवरेट सॉन्ग है बहुत अच्छा सॉन्ग है। उस सॉन्ग को मैं जहाँ भी जाता हूँ पहले सबसे पहले मतलब मैं उसी सॉन्ग को ज़रूर रिपीट करता हूँ गाता हूँ।
तो ये हमारे दर्शक जो आपको देख रहे हैं, इन्हें आप सुनाना चाहेंगे?
जी बिल्कुल सर।
मुझे इश्क है तुझी से, मेरी जान ज़िंदगानी, तेरे पास मेरा दिल है, मेरे प्यार की निशानी। मुझे इश्क है तुझी से, मेरी ज़िंदगी में तू है, मेरे पास क्या कमी है, जिस गम नहीं खिज़ा का वो बहार तूने दी है। मेरी ज़िंदगी में तू है, मेरे पास क्या कमी है, जिस गम नहीं खिज़ा का वो बहार तूने दी है। मेरे हाल पर हुई है तेरी ख़ास मेहरबानी, तेरे पास मेरा दिल है, मेरे प्यार की निशानी, मुझे इश्क है तुझी से।
जैसे कि आपने अभी ये गाना गाया, काफ़ी अच्छी आवाज़ में गाया, तो कुछ जो गाने हैं जो आपके प्रेरणा स्रोत बने, ऐसा भी कोई गाना है जो आपने अपनी तरफ से लिखा हो और गाया हो?
जी सर, कोरोना पे मैंने गाया था गाना, कोरोना बनाया था, मोदी जी ने सबको कहा था कि कोरोना मतलब कोरोना के बारे में, तो मुझे भी प्रेरणा मिली, मैंने गाना लिखा है और मैंने कोरोना पर गाना लिखा है सर।
तो उसके एक दो बोल जो हमारे दर्शक हैं उन्हें गाकर सुना सकते हैं?
जी। मिलने की तुम कोशिश करना, घर से नहीं निकलना, मिलने की तुम कोशिश करना, घर से नहीं निकलना, कोरोना फैल जाता है, कोरोना फैल जाता है, कोरोना फैल जाता है, कोरोना फैल जाता है। जी सर।
जैसे कि आपने जो कोरोना के ऊपर गाना गाया, बहुत ही अच्छा गाना था, तो जो हमारे दर्शक हैं उनके लिए कुछ कहना चाहेंगे कोरोना के बारे में?
सर मैं सभी से ये कहना चाहता हूँ कि आप हमारे जो प्रधानमंत्री हैं सबसे हाथ जोड़ कर रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि घर से ना निकलें। इसमें देखो सभी की भलाई है, अपने घर का अपने परिवार का खूब अच्छी तरह से ध्यान रखें और पीएम साहब की बातें मान कर घर में रहें। ऐसी बात नहीं है कि आज हमारा दुखों का समय चल रहा है, ऐसी बात नहीं है कि ऊपर वाले ने चाहा तो जल्द बहुत अच्छा समय भी आएगा कि हम सब लोग एक बार फिर पहले की तरह आज़ाद घूमेंगे, ठीक है। और इस महामारी से हम सभी को एक साथ कंधे से कंधा मिला के चलना है, इसमें कोई जातिवाद कैसा कुछ नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो सभी को घर में रहना है, अपने घर परिवार का बहुत अच्छी तरह से ध्यान रखना है। सर मैं केटी लाइव के लिए कहना चाहता हूँ, ये बहुत अच्छा चैनल है, बहुत ही अच्छा चैनल है और इसके माध्यम से आज ये ना किसी लालच के ना किसी उसके मेरे पास आएँ, ये बहुत अच्छा चैनल है। मैं इस चैनल को बहुत अच्छी तरह सब्सक्राइब करता हूँ और सभी से कहता हूँ कि इस इस चैनल के साथ जुड़ें दिल से।
केटी लाइव न्यूज़ के लिए आप कुछ कहना चाहेंगे दर्शकों से?
मैं दर्शकों से कहना चाहता हूँ कि के टी न्यूज़ लाइव पर मेरी वीडियो देखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब लाइक करें और कमेंट बॉक्स में लिखें। अगर मेरी आवाज़ अच्छी है तो भी लिखें और अगर किसी वजह से मेरी आवाज़ में कोई कमी है तो भी मुझे बताएं। और अब मेरी आगे से वीडियो देखने के लिए के टी न्यूज़ लाइव पे सब्सक्राइब करें और इसी न्यूज़ पे मेरी वीडियोस आएंगी।